नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद साथियों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं यूजीसी अड्डा के इस महामंच पे। आज आप सभी के सामने एक सप्ताह बाद कंटिन्यूअसली जो है आप लोग की क्लासेस नहीं लगी थी वाईटी पे और पेड क्लासेस में भी आज से आप सभी का क्लासेस जो है कंटिन्यू शुरू हो रहा है। अब धुआंधार क्लासेस दिसंबर तक, जब तक सिलेक्शन हो ना जाए। साथियों एक बार सभी लोग जितने जल्द से जल्द क्लास में मौजूद हो जाए। आज की ये जो पेपर है, जो क्वेश्चन एनालिसिस हम करने जा रहे हैं, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और अप्रोक्सीमेटली हम लोग कोशिश करेंगे कि क्वेश्चंस कैसा यूजीसी में पूछा गया था। मेरा मानो तो उस साल यूजीसी का क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा ठीक था, मतलब इजी था, आप ये कह सकते हो। तो उसी सब चीजों को आज डिस्कस करते हैं। सभी लोग जल्द से जल्द क्लास में मौजूद हो जाएं। आप सभी लोग से एक ही सविनय निवेदन है कि एक बार क्लास को अपने सोशल मीडिया पे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके अपने सोशल मीडिया पे शेयर करते चलें सभी के सभी लोग। चलिए डिस्कस करते हैं क्लास में, क्लास में क्या-क्या चीजें हम लोग सीख सकते हैं, क्लास में क्या-क्या चीजें जान सकते हैं, उस पे बात करते हैं। सभी लोग रेडी हैं? जितने लोग नए कैंडिडेट्स हैं उनसे सविनय निवेदन है कि क्लास को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कम से कम एप्लीकेशंस डाउनलोड जरूर कर लिया करो। एप्लीकेशंस जरूरी है कि एटलीस्ट आप लोग क्लास में मौजूद रह, रह सको और चैनल को भी सब्सक्राइब करते चलो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। क्वेश्चन है कि प्रारंभिक वैदिक काल में व्रजपति कौन होते थे। दिस इज द क्वेश्चन कि in early Vedic period, early Vedic period की बात कर रहे हो। वैदिक पीरियड को भी दो भागों में आप लोग जानते हैं, सभी लोग दो भागों में जानते हैं वैदिक पीरियड को। एक बोलते हैं अर्ली वैदिक पीरियड, एक लेटर वैदिक पीरियड। अर्ली पीरियड को जो बोलते हो 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व के दौरान को हम अर्ली वैदिक पीरियड के रूप में जानते हैं। इसमें पूछ रहा है कि बृहस्पति कौन होते थे, हु वर दी बृहस्पति। साथियों एक बार क्लास को सभी के सभी लोग क्लास को एक बार शेयर कर दें अपने अपने सोशल मीडिया पे। सभी साथी लोग एक बार क्लास को शेयर करते चलेंगे अपने अपने सोशल मीडिया पे। ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें कि क्लास को शेयर कर दें। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको आइडिया ही नहीं है कि सर आ गए हैं। वास्तविकता यह है कि कहते हैं ना कि मन नहीं लगता है हकीकत में आप लोगों के बगैर। टीचर का जो संबंध है स्टूडेंट के साथ वो बड़ा ही अनोखा सा होता है। चलिए, which is the correct answer. अगर हम इस क्वेश्चन की ओर बढ़े तो the early the officer who led the battle heads of the fighting hordes, the senior minister of the king, the officer who presided over the meeting of the tribal assemblies, the village headman, who were the Vrajpati. Vrajpati किसे कहते हैं? तो right answer Vinita Mishra, very good. Right answer will be the village headman will be the correct answer. जितने कैंडिडेट्स क्लास को देख रहे हैं, जितने कैंडिडेट क्लास को सुन रहे हैं, आप सभी को एक बात जरूर कहना चाहूंगा मैं, ध्यान से सुन लीजिए सभी लोग, कि अगर आप यूजीसी के एग्जाम्स में बैठना चाह रहे हैं, यूजीसी के एग्जाम्स आप देना चाह रहे हैं, तो सबसे ज्यादा जरूरी ये होता है आप सभी के लिए कि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस आप एनालाइज कर सको। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस आप लोग के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ये याद रखना। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन आपको बताता है कि आप कहां पे एग्जिस्ट कर रहे हो। क्लियर है सब लोग? Right answer will be the D. D is correct answer. ग्राम प्रधान को आप क्या बोलते हैं? ब्रजपति के नाम से आप जानते थे। क्लियर है सभी लोग? गुड आफ्टरनून। बहुत दिनों बाद आप लोगों का मैसेज दिख रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है। सभी साथी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दो अपने अपने सोशल मीडिया पे, ज्यादा से ज्यादा थोड़ा, ताकि बच्चों को पता चल जाए कि सर आ गए हैं, आज से क्लास जो है प्रारंभ हो गया है। चलिए दूसरा number question, question number second देखेंगे ध्यान से। अच्छा, जितने भी कैंडिडेट्स नए हैं, जितने भी कैंडिडेट्स सुन पा रहे हैं मेरी क्लास को, आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स अक्सर बोलते हैं कि सर नोट्स दे दिया करो, ये सब पीडीएफ क्वेश्चंस दे दिया करो। तो उसके लिए क्या करना है, नोट्स, पीडीएफ और न्यू अपडेट्स रिगार्डिंग आपके एग्जाम्स, चाहे वो आपका टीजीटी हो, पीजीटी हो, हिस्ट्री, ugc net हो, आप सभी को एक जगह मिल जाएगा। उसके लिए करना क्या है, टेलीग्राम चैनल है हमारा, पर्सनल है, उसे आप ज्वाइन कर ले जितना जल्द से जल्द हो। उसका नाम है हिस्ट्री बाय जावेद सर के नाम से, history by J A W E D Javed sir के नाम से, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा जैन भिक्षुणी बनने वाली पहली महिला थी? चंदना, खेमा, सुजाता या Trishala? Which will be the correct answer? सभी लोग, which is the correct answer? सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे। Which will be the correct answer? Who among the following was the first become the Jain nun? Jain nun कौन बना? पहली बात कि चंदना ऑप्शन है, खेमा है, सुजाता है एंड त्रिशला है। Which will be the correct answer? देखो, सुजाता वो है जो जिसके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने महात्मा बुद्ध को जो है चावल खिलाया था, याद है आपको? ध्यान से सुनते चलिएगा। दूसरा है त्रिशला। त्रिशला के बारे में, त्रिशला तो आप सभी जानते हैं कि इनकी मदर का नाम है। खेमा, खेमा जिसकी शादी किससे हुई थी? बिंबिसार से हुआ था। Option number A is called the Chandana. Chandana वाले सभी लोग करेक्ट हैं, सभी लोग चंदना वाले करेक्ट है। गाइस एक बार सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे और कोशिश करें कि क्लास को एक बार शेयर कर दें अपने अपने सोशल मीडिया पे। सभी लोग, सभी लोग क्लास में शेयर करते चलेंगे, सभी लोग क्लास को एक बार शेयर करते चलेंगे अपने अपने सोशल मीडिया पे।
सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करते चलें अपने अपने सोशल मीडिया पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number, the term stridhan is first mention in which of the following text. Stridhan शब्द का उल्लेख सबसे पहले निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में मिलता है? शतपथ ब्राह्मण, सुत्त पिटक, अर्थशास्त्र या Harshacharita. Which will be the correct answer? सभी लोग फास्ट आंसर्स करते चलेंगे। Which is the correct answer? थोड़ा सा स्पीड बढ़ाइए सभी लोग। Which is the correct answer? Shatapatha Brahmana, Sutta Pitaka, Arthashastra and Harshacharita. अगर मैं इसके एक्सप्लेनेशंस पे चलूं, स्त्रीधन के एक्सप्लेनेशंस पे अगर क्वेश्चंस पे अगर हम बात करें, ध्यान से सुनते चलिएगा सभी लोग। शतपथ ब्राह्मण के बारे में कहा जाता है कि ये वैसे ब्राह्मण हैं जिनमें आपके तीन क्षेत्र का उन मतलब बताया जाता है और बिहार के तीन महाजनपद के बारे में वर्णन करता है शतपथ ब्राह्मण। याद रखिएगा। आप लोग कमेंट करके ये बताएं कि शतपथ ब्राह्मण कौन से वैदिक या वैदिक टेक्स्ट का ये ब्राह्मणास के रूप में जाने जाते हैं। एक क्वेश्चन आपको ये कमेंट करके बताना है। दूसरा चीज ये कि तीन जो बताया जा रहा है, एक तो आप सभी जान रहे हैं वज्जी, बिहार के वज्जी क्षेत्र जिसे आप वैशाली या लिच्छवी गणराज कह सकते हो। दूसरा आप कह सकते हो that is called the वो खासतौर से आप भागलपुर वाला रीजन्स को, ठीक है। और तीसरा आपका that is called the Rajgriha वाला रीजन को, इसके बारे में यहां पे वर्णन देखने को मिलता है। ये तीन महाजनपद का वर्णन करता है। तीन का आंसर आप लोग पहले कीजिए जरा। Shatapatha Brahmana is not the correct answer, first of all clear कर दूं मैं आप लोगों को। सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे। क्वेश्चंस का जो स्त्रीधन की जो बात की गई है सबसे पहले that is called the Arthashastra में स्त्रीधन का वर्णन देखने को मिलता है। किसमें? That is called the Arthashastra में स्त्रीधन का वर्णन देखने को मिलता है। Arthashastra is correct answer, Arthashastra is correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number next, the enormous wealth accumulated by the Nanda has been mentioned by which early Tamil author? अब ध्यान दीजिएगा, नंदों द्वारा एकत्रित की गई अपार संपत्ति का उल्लेख प्रारंभिक तमिल लेखक किसने की थी? ये क्वेश्चंस मैंने पढ़ा रखा है आप लोगों को। फास्ट कमेंट करते चलेंगे सभी लोग। Which will be the correct answer, which will be the correct answer. साथियों थोड़ा सा क्लास को आप लोग शेयर करते चलेंगे, ये आप ही लोग के लिए क्लास है बेसिकली। चलिए, which is the correct answer, which is the correct answer?
Which is the correct answer? बहुत सुंदर, मामूलर, Mamulanar will be the correct answer. बहुत सुंदर बच्चे, डी इज करेक्ट आंसर। ठीक है, मामूलनार के बारे में ऑलरेडी मैं पढ़ा रखा हूं आप लोगों को, आप लोगों को अच्छे से आइडिया है। साथियों बहुत दिन हो गया क्लास का, तकरीबन हम लोग कह सकते हैं सात दिन हो गया होगा। मैंने लास्ट क्लास सैटरडे को, मतलब आठ नौ दिन हो गया क्लासेस के बाद आप लोग वाईटी पे आए हैं। जुनून कभी भी किसी भी परिस्थिति में कमना नहीं चाहिए, ये बात याद रखना। जुनून जहां घटा आप जेआरएफ से बहुत दूर चले जाते हैं। ये ऑलरेडी प्रीवियस इसका क्वेश्चन है। मैं आते ही, कल मैं लेट पहुंचा हूं दिल्ली, आते ही सबसे पहले शेड्यूल लगाया कि भाई प्रीवियस इसका एक क्वेश्चन लगाना जरूरी, ताकि बच्चों को, स्टूडेंट्स को वो रियलाइज हो सके कि नहीं प्रीवियस इस क्वेश्चंस कितना जरूरी है। दूसरा चीज, कल से जो है हमारा एक नया सेक्शन वाईटी पे आ रहा है जो मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं, और उसमें चलेगा प्रीवियस ईयर्स के एनालिसिस के साथ कि टॉपिक वाइज कौन कौन से टॉपिक को हम कवर करते चलेंगे अच्छे से। साथियों एक बार क्लास को लाइक भी करते चलेंगे सभी। आप सभी जान रहे थे कि मैं क्यों आउट ऑफ स्टेशन था, और अभी मदर ठीक है हमारी, आप लोग की दुआएं हैं, सब ठीक है घर में और कुशल मंगल है। एक बार दुआ करते रहो कि सब चीज़ सही रहे। चलिए एक बार क्लास को लाइक शेयर करते चलेंगे। Which one of the following statement correct about the Rabatak inscription? Already मैं पढ़ा रखा हूं रबातक शिलालेख के बारे में, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? रबातक इंस्क्रिप्शंस कैरी कह रहा है कि clarifying the relationship between the Kanishka and Kadphises king, supplying new information about the last three Mauryan king, describing early early form of the worship of Vishnu, next है describing the coastal trade in early Tamil history. इतना इजी क्वेश्चन है, मुझे लग रहा है कि this is the very very easy question. आप लोग थोड़ा मौसम भी चेंज हो रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस मौसम में काफी बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, जवान सब बीमार पड़ रहे हैं। थोड़ा ध्यान रखें, गर्म पानी जरूर पिया करो। और बोलते हैं ना गर्म पानी का कुछ एक मिक्स बनता है, कुछ काढ़ा टाइप का, वो पिया करो आप सभी लोग। Which is the correct answer? Right answer will be the Kanishka and Kadphises राजाओं के बीच के संबंध के बारे में बताया जाता है। और एक चीज और भी याद रखिएगा, कुषाण पीरियड में सबसे ज्यादा कॉपर कॉइन्स चलाने का वर्णन मिलता है, और कुषाण ही पीरियड वैसा है जो सबसे शुद्ध सोने के सिक्के भी चलाया है। याद रखिएगा, सबसे पहला प्रेजेंटेशंस जो कहा जाता है कि ह्यूमनॉइड्स का, वो इंडो ग्रीक का है, लेकिन सबसे ज्यादा देवी देवताओं के प्रति अर्पित कॉइन्स आपके कुषाण में ही मिलता है। Right answer will be the A is correct answer. साथियों ध्यान से एक एक क्वेश्चंस को आप लोग क्लियर करते चलेंगे।
ठीक है। और जितने लोग टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं है, कोशिश करें कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले सभी लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा गुप्त युग की शुरुआत का निर्धारण करने के लिए बहुत उपयोगी जानकारी प्रदान करता है? फाहियान, ह्यूनसेंग, अल मसूदी या Al Biruni, which will be the correct answer? इस क्वेश्चन को जब मैं देखता हूं ना, मुझे बड़ा मतलब इजी सा फील होता है कि यार वाकई में ये सच में आपका बहुत इजी सा क्वेश्चन है। सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे, which will be the correct answer. Who among the following provide the useful information determining the beginning of the Gupta period? ठीक है, सुंदर question. Which is the correct answer? Which is the correct answer? थोड़ा सा फास्ट आंसर्स करते चलेंगे। Which is the correct answer साथियों? ऑलमोस्ट इन स्टूडेंट का आंसर ए आ रहा है, फाहियान। फाहियान आंसर आ रहा है और दूसरा अल बरूनी भी आंसर्स आ रहे हैं। वैसे मैं आप लोग को बता दूं, right answer will be the Fahien. Fahien को वाइडली आप एक्सेप्ट करके चलना। वजह बताते हैं फाहियान होने का वजह क्या है। फाहियान ने कई किताबें लिखी हैं, फुगु ओजी, ठीक है, और सी यू, और उसके अलावा भी एक और भी था किताब जिसके बारे में मैंने बताया था, बुद्धिस्ट लिटरेचर्स पे उन्होंने काम किया था खासतौर से, ठीक है। अल्टीमेटली फाहियान के बारे में कहा जाता है कि चंद्रगुप्त सेकेंड के समय में ये इंडिया आया है और ये पहला ऐसा चीनी यात्री है जिन्होंने यहाँ पे लिटरेचर सीखने के लिए आया था। तो आप अल्टीमेटली आप Fahien will be the correct answer. Fahien आप आंसर्स कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number 7, not even a hundred karos of my territory are obedient to me in proper way. बहुत सुंदर क्वेश्चन है कि मेरे क्षेत्र से 100 करोड़ भी उचित तरीके से मेरे आज्ञाकारी नहीं। 100 करोड़ भी उस व्यक्ति को पहचाने जिससे सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने शिकायत कर रखा था। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, सभी लोग बहुत बढ़िया, सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे। Which is the correct answer साथियों? Which is the correct answer? Identify person whom Sultan Alauddin Khilji, Alauddin Khilji डांट रहा है अपने कमांडर को कि हमारे एरिया में कारो बोलते हैं, यहां पे करोड़ कर दिया, कारो बोला जाता है, कारो। 100 कारो में से सारे टेरिटरी के लोग ओबीडिएंट नहीं है, ऐसा कह रहे हैं। किससे कह रहे हैं? गाजी मुगिसुद्दीन, काजी फखरुद्दीन, शरफ कैनी and Alaul Mulk. Which is the correct answer? ये क्वेश्चन ऑलरेडी करा चुका हूं मैं and this is the very easy question. क्या आंसर हो जाएगा?
Which is the correct answer? Exactly right answer will be the Qazi Mughisuddin will be the correct answer. Qazi Mughisuddin will be the correct answer. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अलाउद्दीन खिलजी की अगर हम डिस्कशन करें, अलाउद्दीन खिलजी अपने आप में मतलब पूरी की पूरी सल्तनत में इतना इंपॉर्टेंट रोल है। आप याद रखिएगा, सभी स्टूडेंट को एक हिंट दे देता हूँ, ट्रिक बता देता हूँ। पूरी सल्तनत पीरियड में आप लोगों ने अगर खिलजी डायनेस्टी में अलाउद्दीन खिलजी को, तुगलक डायनेस्टी में फिरोज शाह और मोहम्मद बिन तुगलक को, और स्लेव डायनेस्टी में इल्तुतमिश को आपने कवर कर लिया, और लोधी डायनेस्टी में सिकंदर लोधी को, टोटल मैंने पांच छह पांच सुल्तान के नाम लिए, वो आपका सल्तनत पीरियड आसानी से हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। ठीक है, that is the Qazi Mughisuddin. उस व्यक्ति को पहचाने जिससे सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी शिकायत कर रहा था, काजी साहब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है, निम्नलिखित में से किसकी खोज आर्यभट्ट ने नहीं की थी? ये क्वेश्चन है नहीं की थी। The earth is a sphere, the earth rotate on its axis, the earth revolve around the sun, the shadow of the earth falling on the moon causes eclipse. Which will be the correct answer? Which will be the correct answer? क्या आंसर हो जाएगा? Which of the following was not discovered by Aryabhata? Aryabhata के द्वारा सर सतीश चंद्रा में अलाउद्दीन खिलजी के बारे में इतना ज्यादा नहीं है। हाँ, सतीश चंद्रा में अलाउद्दीन खिलजी के बारे में इतना नहीं है, लेकिन आप जब नहीं, ऐसा नहीं है, काफी तो है ही। आप हिंदी मीडियम अगर पढ़ रहे हैं तो हिंदी मीडियम में आप खासतौर से आ, पांडे को पढ़ सकते हैं। आप जब इनको पढ़ रहे होंगे, पांडे के अलावा आप आ, कृष्णा रेड्डी को पढ़ रहे होंगे, उसमें आपको काफ़ी हद तक मिल जाएगा। तो बहुत सारी किताबें हैं जहां पे आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाता है। एक बार सभी लोग क्लास को थोड़ा सा शेयर कर लो भाई, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो कि क्लास ज़्यादा से ज़्यादा जगह तक पहुंच जाए। सभी लोग फास्ट एक बार कमेंट करते चलेंगे। सर शुभ चौबे की बुक, शुभ चौबे की बुक में है। हाँ, उस चौबे की बुक में भी काफ़ी हद तक जो चीज़ें हैं। इंग्लिश मीडियम हूँ, इंग्लिश मीडियम वाले के लिए ख़ास तौर से मैंने बोला सौरभ चौबे की बुक में भी काफ़ी हद तक अच्छी अच्छी बुक है। मैंने ये सा, सारी किताबें कहीं ना कहीं ड्यूरिंग द स्टडी पीरियड में मैंने बहुत रम रम के पढ़ा था इस किताबों को। अभी मेरे पास भी ये किताब शायद अवेलेबल ना हो सौरभ चौबे, लेकिन आप लोग पढ़ सकते हैं। जो इनिशियल स्टेज में जो किताबें मैंने सजेस्ट की थी वो किताब ज़रूर आप लोग पढ़ना, जो किताबें मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया। चलिए, which is the correct answer, एक बार फास्ट कमेंट करते चलेंगे। Which is the correct answer?
Which of the following was not discovered by the Aryabhata? Aryabhata के द्वारा कौन सा चीज डिस्कवर नहीं किया गया? आठ का सी इज करेक्ट आंसर। चलिए, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, ऐसा थोड़ी है। पृथ्वी, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ ओर घूमती है। पृथ्वी की छाया चंद्रमा पे पड़ने से ग्रहण लगता है। Which is the correct answer? आपका, आप लोगों ने आंसर सी किया है। वैसे आंसर अगर आप देखें कि अर्थ इज एस्फेरिकल करेक्ट है, earth rotate on its axis ठीक है, earth revolve around the sun ये आर्यभट्ट के स्टेटमेंट ने, the shadow of the falling moon is correct answer, ठीक है, सी वाले सभी लोग करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, question number 9, the first epigraphic evidence of the sati is found in which of the following. ये सब क्वेश्चन तो शायद बहुत इजी क्वेश्चन है, बताइए जरा सती प्रथा का वर्णन कहां पे आपको देखने को मिलता है? आप लोग अच्छे से याद होगा, याद कीजिए वो कहां पे है। वैसे मैं हिंट दे देता हूं, स्टेट में एमपी है। अब बताइए which is the correct answer. आप लोग बीच बीच में आंसर क्वेश्चंस भी पूछ ले रहे हैं कि सर मॉडर्न हिस्ट्री के लिए कौन सा बुक। मॉडर्न हिस्ट्री के लिए मैं एक ही चीज़ आप लोग को बार बार सजेस्ट किया हूँ, वो ये है कि स्पेक्ट्रम पढ़ना, आइडिया आपको मिल जाएगा। स्पेक्ट्रम के साथ साथ आप सतीश मतलब बिपिन चंद्रा पढ़ रहे हैं और शेखर बंदोपाध्याय, ये तीनों अपने आप में बहुत अच्छी बुक है। शेखर बंदोपाध्याय वही है ना, प्लासी टू पार्टीशन पढ़ते हैं, वो आपको आइडिया दे जाता है, ठीक है। Which is the correct answer साथियों? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer will be the Eran inscription of Bhanugupta will be the correct answer. A आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number next, what is the meaning of the Burunjis? ब्रुंजी का क्या अर्थ है? What is the meaning? बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं सर आपने <laughs> रेखा, देखो मेरा मकसद ये है, हमेशा मैं कोशिश मेरी यही रहती है आप लोगों के सामने कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर से बेहतर चीज़ें आप लोग तक पहुंचा सकूं, मैं आप लोगों को पढ़ा सकूं, ये हमारा मकसद ज़्यादा से ज़्यादा रहता है, ठीक है। और ओरिजिनली इंसान बात कर पाता है पेड क्लासेस में, वाईटी पे क्या बात करेगा, वाईटी पे आपसे कोशिश रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम आप लोग को सिखाते चलें। चलिए, which is the correct answer? The what is the meaning of the Burunjis? Burunjis का क्या मतलब होता है? ब्रुंजिस एक जेनियोलॉजी बताई जाती है कि असम में वंशावली अभिलेख को आप ब्रुंजिस कहते हैं। सी वाले सभी लोग करेक्ट है। ब्रुंजिस आप जेनियोलॉजी को कहते हैं।
बारे में जेनियोलॉजी। बहुत सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन है, who among the following Gupta ruler issued gold coin with the lowest percentage of gold. ऐसा क्वेश्चंस मैंने लास्ट टाइम भी आप लोग को कराया था और ये समझाया भी था गुप्ता पीरियड वाले स्टूडेंट्स को, खासतौर से मैंने ईएमआरएस वाले स्टूडेंट्स को पढ़ाया था। निम्नलिखित गुप्त शासकों में से किसने सोने के सबसे कम प्रतिशत वाले सोने के सिक्के जारी किए थे? स्कंदगुप्त, बुद्धगुप्त, नरसिंहगुप्त और Vishnugupta. Which is the correct answer? Which is the correct answer? आप लोग मोटिवेट मोटिवेट रहा करो। देखो मैं अक्सर देखता हूँ क्या हूँ कि लक्ष्य जो है ना, अभी मैं कुछ दिन पहले मैं मतलब रांची गया, बिहार भी गया, तो मैं देखता क्या हूँ कि लोग वही लोग फेलियर हैं जो रास्ते कंप्लीट नहीं किए हैं। जो रास्ता कंप्लीट किया वो कभी फेलियर हो ही नहीं सकता। आप लोग बहुत सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे ऐसे हैं जो बहुत दिनों बाद अपनी पढ़ाई जारी किया है किसी परिस्थिति से। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आते हैं और बहुत दिक्कतों में उन्होंने पढ़ाई जारी किया है, और मुझे उम्मीद है कि जिन्होंने इतना दिक्कत काटने के बाद पढ़ाई दोबारा जारी किया है वो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि वो फेल हो सकता है। तो एक जिद पाल रखना जरूरी है कि मेरे को ये चीज़ चाहिए। जो चीज़ चाहिए वाले जब आ जाए ना दिमाग में, वो इंसान कभी भी जो है पीछे नहीं रह सकता है। Right answer will be the, ऐसे तो ये याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो है विष्णुगुप्त। मैंने पढ़ाते समय ये भी कहा था कि स्कंद गुप्त ऑप्शन में हो और उससे पहले के गुप्तास पीरियड में हो, जैसे जैसे कुमार गुप्त हो गया, तब स्कंद गुप्त हो सकता है। वैसे इसका answer Vishnugupta will be the correct answer. D वाले सभी लोग करेक्ट हैं, डी वाले सभी लोग करेक्ट हैं। साथियों एक बार क्लास को लाइक शेयर करते चलेंगे। मैं बार बार मैं जान रहा हूं ना हिस्ट्री के स्टूडेंट की परिस्थिति या कोई भी स्टूडेंट की परिस्थिति हिंदुस्तान में आधे से ज्यादा ऐसे हैं जो बहुत सारे ऐसे हैं जो जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट जॉब कर रहे हैं और फिर भी तैयारी कर रहे हैं अपनी जिद की वजह से, और उनको कामयाबी मिलती है, ऐसा नहीं कि नहीं मिलती। लेकिन आप कभी भी पीछे मत हटना, क्या होगा कंपटीशन, ऐसे लोगों से ना मैं चाहता हूं कि आप दूर ही बना के रहें, आप दूर ही बना के रखें कि जो बोलता है कि कंपटीशन बहुत बढ़ गया या टीचर भी बोलता है, टीचर की बात मत सुनना, कुछ नहीं बढ़ा है, आप अपने लेवल को बढ़ा रखो, रखो अपने आप सिलेक्शन होगा। होता है ना सिलेक्शन भाई, ऐसा नहीं है कि सिलेक्शन नहीं हो रहा है किसी का, ऐसा तो नहीं है ना। चलिए, प्रशासन में महिलाओं की भागीदारी निम्नलिखित में से किस राजवंश की विशेषता थी? चहमनाज, चहमनाज मतलब चौहान बोलते हैं इसको, ठीक है, चौहान, चंदेल, चालुक्य और चोल। बहुत इजी क्वेश्चन है, this is the very easy question. Which is the correct answer बच्चे?
उतना डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है, ये बात याद रखिए। इतना दूर तक पहुंचे हैं तो आप अपने लक्ष्य तक भी पहुंचेंगे और इसमें कोई आपको बाधाएं नहीं होंगी, ये याद रखिएगा। कोई इंसान आपको नहीं रोक सकता है आपके लक्ष्य पाने से। Which is the correct answer? Chahmanas, Chandels, Chalukyas and Cholas, which will be the correct answer? चलिए बहुत बढ़िया, ऑल द बेस्ट एवरीवन। एक बार क्लास को सभी लोग लाइक शेयर करते चलेंगे। Right answer will be the Chalukyans will be the correct answer. चालुक्यों में महिलाओं के खूब बोलबाला देखने को मिलता था, बहुत ज्यादा पार्टिसिपेशन देख, हालांकि चोलास में भी कुछ हद तक देखने को मिला है, ठीक है, लेकिन चालुक्यास ज्यादा डोमिनेटेड थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि manuscript of the Dhammapada written in Kharosthi script was found from which of the following places. Kharosthi लिपि में लिखी धम्मपद की पांडुलिपि निम्नलिखित में से किस स्थान से मिली है? Turfan, Kashgar, Kuchi and Khotan. Which is the correct answer? Which is the correct answer? Fast comment करते चलेंगे। सुषमा यादव पूछ रहे हैं सर हिंदी की क्लासेस कब चलती है लाइव net jrf की? आ, मुझे ऐसा लगता है कि शायद वो पाँच बजे से क्लासेस होता है आपके वाईटी क्लास पे, जहाँ तक मुझे आइडिया है। सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे और जितने भी कैंडिडेट्स नए हैं जिनको आइडिया नहीं कि ये सारे नोट्स आपको कहाँ पे मिलेगा, तो आपको बता दूं कि आप उसके लिए क्या करना है कि आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है। टेलीग्राम चैनल पे मेरा हिस्ट्री बाय जावेद सर के नाम से है, J A W E D Javed sir के नाम से आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। Which is the correct answer? चलिए, which is the correct answer? Manuscript of the Dhammapada written in the Kharosthi script found from the which of the following places? Turfan, Kashgaras, Kuchi and Khotan. Which is the correct answer? Which is the correct answer बच्चे? Right answer will be the Sushma Yadav बोल रही है कि सर नहीं चलती, चलती है बेटा, अभी हो सकता है कि मैडम छुट्टी पे होंगी तो हो सकता है कि नहीं हो। Right answer will be the D, Khotan will be the correct answer. Right answer will be the D. Next question, next question will be, थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं, ठीक है, मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चंस बहुत सारा है, थोड़ा सा स्पीड बढ़ा देते हैं, ठीक है। उस सुल्तान की पहचान करें जिसने टका पर टकसाल शहर का नाम रखने की प्रथा शुरू की। Qutubuddin Aibak, Iltutmish, Alauddin Khilji, Muhammad bin Tughlaq. Which is the correct answer?
Which is the correct answer? टका, याद रखिएगा टका पहला ऐसा कॉइन्स है जिसपे कहीं ना कहीं सुल्तान ने डेडिकेट किया था, खास तौर से किसको, आप कह सकते हो खलीफा को, ठीक है, खलीफा को रिप्रेजेंट करने का काम किया। आप लोग कमेंट करके बता सकते हो उस खलीफा का नाम क्या था, ऑलरेडी पढ़ा रखा हूं। Right answer will be the B. थोड़ा स्पीड बढ़ा रहा हूं मैं, सभी लोग भी अपना अपना स्पीड बढ़ा लीजिए, ठीक है। चलिए next question, question number next, question number next ध्यान दीजिएगा। सुल्तान स्वयं कृषि के विकास में गहरी व्यक्तित्व रुचि लेता था। उन्होंने अनाज पर जकात को समाप्त कर दिया और एक माप मानक पेश किया जो मुगल काल तक प्रचलित रहा। वो सुल्तान कौन था? बलबन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक एंड सिकंदर लोदी। वो सुल्तान बहुत इंटरेस्ट लेता था खेती में और कह रहा है कि अनाज पर जकात को खत्म कर दिया था। Which is the sultan name? सुल्तान कौन सा था? मुंतसिर, विनीता, वेरी गुड बच्चे, बहुत सुंदर। मुंतसिर याद है, मतलब अच्छे से आप लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, बहुत सुंदर। Which is the correct answer साथियों? Right answer will be the वो सुल्तान है that is called the Sikandar Lodi, जिन्होंने खास तौर से एक चीज और भी, सिकंदर लोदी को एक क्रेडिट और भी जाता है, वो किस चीज का पता है? वो रेहट होता है ना, रेहट, रेहट जैसे चीज का इस्तेमाल करना, पानी इरिगेशंस के लिए, पानी खेतों में पटाने के लिए काम आता था, रेहट का इस्तेमाल करने का भी क्रेडिट जाता है। अपने बिस्तर और अपने कपड़ों को बेचकर कहा जाता है कि जो पैसे कलेक्ट होते थे उस पैसे से गरीब बच्चे बच्चियों की शादी करवाया करता था। तो ये भी अपने आप में Sikandar Lodi. Sikandar Lodi was the fanatic Islamic ruler, bigoted Islamic rulers. By the way he destroyed lots of temple and groups of the temples. Nagarkot के ज्वालामुखी देवी टेम्पल्स को भी डिस्ट्रॉय किया। इवन इतना कह सकते हो कि आप जो है माउंट आबू वाला जो रीजन है वहां पे भी इन्होंने अटैक इनके रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस। लेकिन कुछ अच्छे काम भी थे, आगरा जैसे शहर का निर्माण वगैरह भी बहुत सारे काम किए। Amrit Kund, which deals with the different exercises and practice for the health, was the translated into the Persian under the following titles. कह रहा है कि अमृत कुंड जो स्वास्थ्य के लिए विभिन्न अभ्यासों और प्रथाओं से संबंधित है, फारसी में निम्नलिखित में से किस शीर्षक के तहत अनुवाद किया गया था? खाने पूर्णिमत, हौजुल हयात, नूह सिफिर। नूह सिफिर तो बिल्कुल नहीं होगा, हस्तवीस दोनों नहीं होगा, ये दोनों आप अमीर खुसरो के ही, अमीर खुसरो के ही जान रहे हैं, मीर खुसरो, अमीर खुसरो की ये खास तौर से ये बुक है। एक खुशखबरी आप लोग को सुनाना चाह रहा था मैं, सचिन, चलिए, which is the correct answer बच्चों, which will be the correct answer? हौजुल हयात। हौज का मतलब ही होता है कुंड, कुंड मीन्स हौज, हौज मीन्स कुंड, हौज मीन्स कुंड होता है। एक चीज आप लोग को खुशखबरी सुनाना चाह रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना। एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री शूट किया मैंने आप सभी के लिए, इवन आप सभी के लिए जितने लोग सुन रहे हो, टीचर्स अड्डा पे, टीचर्स अड्डा पे या यूजीसी अड्डा पे, यूजीसी अड्डा पे दोनों में से आप लोग सर्च कर लेना, वाईटी चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे और जितने भी यूट्यूब चैनल है सब पे एक वीडियो हमारा अभी स्ट्रीमिंग होना है, जो अमीर खुसरो, उसके अलावा मौलवी जियाउद्दीन बर्नी साहब, इन सब पे जो है आज ही पांच बजे स्ट्रीमिंग होना है, पांच बजे। तो आप लोग टीचर्स अड्डा पे स्ट्रीमिंग हो सकता है या यूजीसी पे आप लोग देख लेना, कई चैनल्स पे होना है, जो भी चैनल्स पे दिखे जरूर उसको ज्यादा से ज्यादा प्यार देना। बहुत सुंदर मैंने शूट किया है, वो डॉक्यूमेंट्री आप ही लोग के लिए है, उसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। UGC NET, JRF, TGT, PGT वाले बच्चों के लिए काफी फायदेमंद होगा वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुगल बादशाह सिंध की खाना, खाना बदोश चरवाहा जनजातियों पर नियंत्रण करना चाहते थे क्योंकि they wanted to proselytize them to Islam, they wanted to bring them under the influence of the Suhrawardi Sufi Silsila, they wanted to make them the sedentary to the enhance the imperial income, they wanted to acquire their huge livestock for their use. Which is the correct answer? Hindi वाले स्टूडेंट तो बहुत तेज है। सचिन आशीर्वाद है, हो जाएगा, तथास्तु, बिल्कुल होगा भाई, ऐसे भी आज सोमवारी है। हमारे यहाँ पे बोलबम चलता है, पता है बिहार में बोलबम, और भगवान की कृपा होगी सब हो जाएगा बढ़िया, बस मेहनत, डटे रहो, जिंदगी में जिद पालना जरूरी है। चलिए, which is the correct answer? Mughal बादशाह सिंध की खाना बदोश चरवाहा जनजातियों पर नियंत्रण करना चाहते थे क्योंकि वे शाही आय को बढ़ाने के लिए उन्हें आसीन बनाना चाहते थे। This will be the correct answer. They wanted to make them sedentary to the enhance the imperial income. This is the C will be the correct answer. Next, आज वैसे क्वेश्चंस बहुत ज्यादा था, ठीक है। <laughs> Which of the following Malwa Sultan had constructed a grand Darul Shifa? Everybody knows कि Darul Shifa is means the hospital, that is the hospital in Mandu. Malwa के सुल्तान पूछ लिया, अगर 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 दिल्ली का सुल्तान पूछता तो फिरोज शाह तुगलक हो जाता, याद रखना। लेकिन पूछ रहा है मांडू में, वह है हुशंग शाह, ग्यास शाह, महमूद खिलजी या Mahmud Khalji second. Which is the correct answer?
<laughs> आज म-, मतलब मैं सच बताऊं तो बिहार से ही रिटर्न आ रहा था मैं, मेरे को जो है गाड़ी नहीं मिल रहा था हाजीपुर से पहले कि भाई पटना जा सके हम, बड़ा दिक्कत में आना पड़ा है, बोल बम डाक बम करते हुए आना पड़ा है। बोल बम वाले कवड़िया वाले जो भैया थे बाइक से जा रहे थे, एकदम पूरा बने हुए थे, पता है क्या आ, वो गेटअप था उनका जो है आ, महादेव का गेटअप। मैंने हाथ दिया, महादेव रोक दिए, महादेव के साथ बैठ के आए हैं भाई, महादेव एकदम उड़ाए हुए थे बाइक पे। खैर, which is the correct answer? Hushang Shah, Ghiyas Shah, Mahmud Khilji and Mahmud Khilji second. Which is the correct answer? Right answer will be the C, Mahmud Khilji first will be the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, बड़ा ही सुंदर सा क्वेश्चन है कि which of the following राजा या सुल्तान poet was entitled the Gandharva on account of his genius in the field of music. देख रहे हो ध्यान से, गंधर्व, राजा या सुल्तान या पोएट पूछा है। अब इसी से आप आंसर लगा सकते हो कि गंधर्व की उपाधि दी गई थी सुल्तान सिकंदर लोधी, सुल्तान हुसैन सरकी, ग्वालियर के राजा मानसिंह और Amir Khusro. Which will be the correct answer? Fast comment करके बताइए जरा, which will be the correct answer, which will be the correct answer. Patna वाले लोग हैं काफी है यहाँ पे पटना, क्या बात है, दरभंगा वाले। अरे भाई साहब, उस लड़के का जो लड़का बहुत एजेड नहीं था, उसका जो गेटअप था तो पूरा महादेव स्टाइल में, तिरछुल उर्छुल लेके चल रहा था। वो रोक दिया भाई, कोई गाड़ी ही नहीं चल रही थी उस रोड में, एन एच सतहत्तर पे बैठाया एकदम पूरा बम बम अपने तरीके से है, लेकिन खैनी खाए हुआ था जी, खैनी एकदम खाए हुआ, बोल रहा है कि चलिए बैठिए ना आप आराम से। Which is the correct answer? Right answer will be the Raja Mansingh of Gwalior will be the correct answer. C वाले सभी लोग करेक्ट है। No no no, C will be the correct answer. 19 का बी बहुत सारे लोग आंसर्स कर रहे हैं, that is the C will be the correct answer. Sultan Hussain, देखो यहां पे क्वेश्चन कहां से पूछा है, गंधर्व राजा, नहीं नहीं नहीं, नहीं बच्चे, इसका आंसर जो है ना बी कर लेना, B, B will be Hussain Shah Sharqi, B Man Singh भी थे, लेकिन आपके ये क्षेत्र नहीं पूछा है ना एरिया वाइज, आप ये कर लीजिएगा, Sharqi will be the correct answer. B, B थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, बी कर लीजिएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर का ध्यान इस तथ्य की ओर किसने आकर्षित किया कि सिकंदर लोदी के शासनकाल के दौरान हिंदुओं ने फारसी सीखना शुरू कर दिया था और बड़ी संख्या में विभिन्न पदों पर भर्ती किए गए थे? अब बताइए ये बात बाबर को किसने इन्फॉर्म किया था, किसने इन्फॉर्म किया था? Which is the correct answer? गुड़िया दिख जाता है यहां पे जो है ना, आपको जितना साफ से दिख रहे होंगे ना, मुझे साफ से नहीं दिख रहा, बहुत इस पे जो है ना इफेक्ट पड़ता है। Which is the correct answer? Fast answers करते चलेंगे।
कि बाबर को यह बात किसने बताया कि सिकंदर लोदी आपसे पहले जो शासक थे इब्राहिम लोदी के अब्बा, उन्होंने फारसी बहुत सारे हिंदुओं को सिखाया और उनको अच्छे अच्छे पद दिए। Abdullah Ajudani, Sheikh Abdullah, Sheikh Azizullah and Sheikh Abdul Quddus Gangohi, which will be the correct answer? <laughs> Which is the correct answer? Exactly right answer will be the D, Abdul Quddus Gangohi will be the correct answer. D वाले सभी लोग करेक्ट हैं, डी इज करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर, हालांकि ये सभी यूजीसी के क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर्स के, लेकिन ये अभी इजी इजी क्वेश्चन है। जब हम इसके 30 से ऊपर बढ़ना शुरू करेंगे ना तो इसके लेवल अपने आप बढ़ना शुरू हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। मैं इसको सीरीज में लेकर चल रहा हूं, घबराना नहीं, इसमें मैनेज करके हम लोग चल रहे हैं कि पीजीटी वाला भी स्टूडेंट हो, यूजीसी वाला, तो दोनों के लिए फायदेमंद हो। निम्नलिखित में से कौन सा प्रेम मार्गी निर्गुण भक्ति संत नहीं है? बहुत सुंदर, बताओ भाई, ये पढ़ा रखा हूं यूजीसी वाला स्टूडेंट, बताओ तो जरा। मुल्ला दाऊद, कुतबन, मंझन और मलुक दास। ये चैप्टर मैंने जितना पढ़ाया है उससे थोड़ा सा ये हट के और भी जो सब जो ग्रुप जो चल रहा था उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। Mulla Daud, Qutban, Manjhan and Maluk Das, which is the correct answer? Fast comment करते चलिए जरा, which is the correct answer? सभी लोग थोड़ा सा स्पीड बढ़ाइए और एक बार क्लास को थोड़ा सा शेयर कर दें। जितने लोग क्लास को देख रहे हैं अगर शेयर कर देंगे तो ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट तक हम लोग पहुंच पाएंगे। कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा जो है आप लोग शेयर कर दें क्लास को। आप लोग क्लास को थोड़ा सा शेयर करते चलेंगे सभी के सभी लोग। चलिए, which is the correct answer? चलिए एक बार थोड़ा सा और क्लास को शेयर करते चलेंगे। That is the Mulla Daud, Qutban, Manjhan and Maluk Das. Right answer will be the आपके नोट प्रेम मार्गी। ये प्रेम मार्गी संत के रूप में नहीं जाने जाते हैं, बाकी सभी प्रेम मार्गी संत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following content of the contains the India and author biographies of the Sufis presented it to the Jahangir. बहुत इजी क्वेश्चन है, सूफियों की जीवनी शामिल है। मसीरुल उमरा, तज़किरतुल उमरा, अखबारुल अखयार एंड जखीरतुल खानीन। बहुत इजी क्वेश्चन है, पढ़ा चुका हूं मैं। क्या आंसर हो जाएगा, थोड़ा फास्ट कमेंट करके बताइए जरा।
सूफियों की जीवनी के बारे में बताया गया है। देखो जीवनियां शामिल है, मासिरुल उमरा, तस्किरतुल उमरा, अखबारुल अखियार एंड जखीरतुल ख्वानीन। आपको उस किताब के राइटर के भी नाम बता चुका हूं मैं, क्या आंसर हो जाएगा कमेंट करके बताइए जरा। Which is the correct answer, which is the correct answer? Exactly right answer will be the Akhbarul Akhyar. अब बताओ कि अखबारुल अखियार के राइटर कौन है। सभी लोग फास्ट आंसर्स करते चलेंगे। ये सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स के ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं, आप लोग बहुत इजीली आंसर कर सकते हैं। अखबारुल अखियार, बताइए कि इसके आंसर, इसके राइटर कौन थे। राइटर मैंने पूछा है बच्चों, who was the writer of Akhbarul Akhyar. थोड़ा फास्ट कमेंट करते चलेंगे, बहुत इजी क्वेश्चन है, मुझे ऐसा उम्मीद है कि आप लोग आंसर्स कर सकते हो। मैं बढ़िया हूं रंजन। चलिए, which is the correct answer? आप लोग आंसर कीजिए कि इसके राइटर कौन है। ये मैं यहां पे आपको हेल्प नहीं करने जा रहा हूं, बहुत सुंदरता से आप लोग को पढ़ा रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि illustration illustrated the copy of Shahnama of the late sixteen century Mughal school was prepared at the library of which of the following prince nobles. कह रहा है कि सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध के मुगल स्कूल के शाहनामा की सचित्र प्रति निम्नलिखित में से किस राजकुमार के पुस्तकालय में तैयार की गई थी? Murad, Khurram, Khwaja Abdul Majid, Asaf Khan, Abdul Rahim Khan Khanan. Which is the correct answer? बहुत इजी क्वेश्चन है ये, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। उनके पिता के मरने के बाद अकबर ने उसे अपना बेटा के रूप में माना था। अब्दुल हक मुहद्दिस, पूरा नाम Abdul Haq Muhaddis will be the correct answer. Which is the correct answer बच्चे? Right answer will be the D, Abdul Rahim Khan Khanan will be the correct answer. D वाले सभी लोग करेक्ट हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको आइडिया नहीं है, इट्स ओके, चलेगा। Next question, the earliest mention of the use of the belt drive for the powering gem cutting come from which of the following travelers accounts? बहुत क्वेश्चन है कि रत्न काटने की शक्ति के लिए बेल्ट ड्राइव का उपयोग करने का पहला उल्लेख निम्नलिखित में से किस यात्रियों के विवरण से मिलता है? बर्नियर, पीटर मुंडी, मैनरिक, बर्नियर और मनुची, ट्रेवनियर और फ्रायर, मास्टर स्ट्रेंशम्स और Georges Rocques. Which is the correct answer? Which is the correct answer? थोड़ा सा फास्ट कमेंट करते चलेंगे। And which is the correct answer? थोड़ा स्पीड बढ़ाइए सभी लोग।
Which is the correct answer? Not A Vinita. Why A? Peter Mundy and Mannering क्यों होगा? ये स्टेटमेंट जो जाता है that is the Peter Mundy Mannering नहीं, बर्नियर एंड मनुची नहीं, ट्रेवनियर और फ्रायर, मास्टर स्टेट्समैन और जॉर्जेस रॉक्स नहीं। आपका C will be the correct answer, C will be the correct answer, C आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ध्यान दीजिएगा। Question number next, Which of the following is the earliest known account of the medieval Bhaktas to be found in the single work? Okay, निम्नलिखित में से कौन सा एक ही कार्य में पाए जाने वाला मध्यकालीन भक्तों का सबसे पहला ज्ञात विवरण है? भक्तमाल, वैष्णव जत, भास्कर, चौरासी वैष्णवों की वार्ता, वैष्णव की वार्ता। ठीक है, which is the correct answer? ये आपका जो क्वेश्चन है ध्यान से सुन लीजिएगा, ये मिसलेनियस का पार्ट है, ये भागवतिज्म में भी इस चीज का वर्णन है, लेकिन ये अभी यूजीसी में मैंने पढ़ाया नहीं। कोशिश करें आप लोग आंसर्स करने की। Which is the correct answer? Right answer will be the चौरासी वैष्णवों की वार्ता will be the correct answer. C आपका करेक्ट आंसर हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with regard to Tamil Siddhas which of the following is not correct? Not correct. ठीक है, ध्यान दीजिएगा। Tirumular was the greatest of the Tamil Siddhas. Tamil Siddhas shows the feature of the anti-Brahmanism and anti-rituals. Next, Tamil Siddhas laid emphasis on the importance of Shiva and Murugan, the Tamil deities. The chief centers of the Tamil Siddhas were the Tondai Nadu and Pondi Nadu. Tamil सिद्धों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है पूछा है। ठीक है, नहीं है, which is the correct answer? थोड़ा बहुत क्वेश्चंस में होता है कंफ्यूजन, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं शालिनी। चलिए, which is the correct answer? Which is the correct answer? हाँ, अब्दुल रहीम खाने खानन के पिताजी का नाम अनुराग द्यूरी पढ़ाऊंगा मैं, उनके पिता का नाम बैरम खान था। बैरम खान के मरने के बाद बैरम खान की पत्नी से बताया जाता है कि अकबर ने शादी कर ली थी, ऐसा भी बताया गया। ठीक है, सभी लोग फास्ट।
क्या हुआ क्वेश्चंस, इसका आंसर कीजिए जरा, which is the correct answer? D. D आपने आंसर किया कि नोट करेक्ट, तो right answer will be the the chief centre of the Tamil Siddhas were the Tondai Nadu and Pondi Nadu, is D is incorrect. D वाले सभी लोग करेक्ट है। बैरम खान अकबर के अंगरक्षक के रूप में था। एक क्वेश्चन आया, किसी स्टूडेंट ने पूछा है मुझसे, पवन ने शायद पूछा है, मैं आपका एक क्वेश्चन का आंसर एक बार देख लेता हूँ कि earliest known account of the medieval Bhaktas to be found in the single work. Single work, वैसे मैं आप लोग को बता दूं इस क्वेश्चन का ना जो आंसर बन सकता है, देखो ध्यान से, वैष्णव वजत्य भास्कर, इसमें आपका आंसर नहीं होगा, वैष्णव की वार्ता, ये दो नहीं आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन बनता है भक्तमाल और चौरासी वैष्णव की वार्ता, ये दोनों क्वेश्चन का आंसर बन सकता है, ठीक है, दोनों आंसर बन सकता है। भक्तमाल में वैसे पहला, ये मैंने वर्ड नहीं देखा था, वैसे पहला वक्त अगर है तो भक्तमाल आंसर हो जाएगा। अगर ये पहला, सबसे पहला ना होता और दे देता है कि भक्तों का वर्णन है तो चौरासी वैष्णव के वर्णन हो सकता है। तो आपका आंसर ए प्रायोरिटी में रखना और सी भी गलत नहीं है, ये भी सही हो सकता है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन है, आप Bhaktamal will be the correct answer, ठीक है। सभी लोग ध्यान से देखो, एक एक क्वेश्चंस को एनालाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी मैं समझता हूं, ठीक है। और जब भी डाउट हो तो दोबारा क्वेश्चन पूछ लिया करो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, by 1914 about three quarter of the Indian infantry come from the which of the following regions. ये क्वेश्चन पूछा है कि 1914 तक, देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय तक, मुझे समझ में नहीं आता कि इतने लोग क्यों परेशान रहते हैं क्लास के समय, जब कॉल आता है तो बड़ा <laughs> इरिटेशन सा होता है। चलिए which is the correct answer, ठीक है, क्लियर हो गया ना क्वेश्चंस। स्टेट वाला बैच स्टार्ट हो रहा है छह तारीख से, स्टेट का बैच स्टार्ट हो रहा है छह तारीख से। अगर कोई स्टूडेंट है तो जितना जल्द से जल्द एड ऑन हो जाना। चलिए which is the correct answer. तो इसमें जो 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय में पंजाब, नेपाल और नॉर्थ वेस्ट फ्रंट से सबसे अधिक देखने को मिल, मिला है, सबसे ज्यादा संख्या में इस रीजन से लोग देखने को मिला था, ठीक है। Right answer will be the C. Bengal, Bihar, Awadh नहीं, मद्रास, बॉम्बे, बंगाल नहीं, पंजाब, नेपाल और नॉर्थ वेस्ट, 1914 वाला का right answer will be the C. Next question, when was the information infamation section 124A relating to the seditions was the incorporated in the Indian Penal Code by Act, Act number 27? अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग आंसर्स कीजिए भाई। This is the very easy question and अच्छा क्वेश्चन, सभी लोग, which is the correct answer.
आज का क्वेश्चंस जो है ना, वैसे क्वेश्चंस बहुत है, लेकिन बहुत दिन बाद जब फैकल्टी आता है और अपने स्टूडेंट से मिलता है ना, थोड़ा सा रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बात कर पाऊँ मैं आप लोग से, ठीक है। कल से थोड़ा सा स्पीड बढ़ाऊंगा क्वेश्चंस के, क्वेश्चंस का लेवल भी थोड़ा स्पीड रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूंगा कि आप लोग जो है टाइम पे मौजूद रहें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस बता सकूं मैं आप लोगों को। चलिए, which is the correct answer? Lord Mayo के टाइम, बाकी लोग भी आंसर्स करते चलेंगे। Which is the correct answer? Right answer will be the C will be the correct answer, ठीक है, C will be the correct answer. बहुत सुंदर। Next question, question number in 1850, 1850 में भारत के बड़े पैमाने के उद्योग उदय की पूर्व संध्या पर निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्रमुख समुदाय था जो पश्चिमी तट से दो प्रमुख निर्यात योग्य वस्तुएं कपास और अफीम के व्यापार में लगा हुआ? ये तो शायद मुझे लग रहा है कि बहुत इजी क्वेश्चन है। पूछ रहा है कि वो ग्रुप कौन से थे जो व्यापार में खासतौर से अफीम और कपास के व्यापार किया करते थे? यूरोपीय, बंगाली व्यापारी, पारसी और चेट्टियार। इनके बारे में मैं बता दूं, मंगल पांडे एक मूवी आई थी the rising of the Mangal Pandey, उसमें इस ग्रुप को दिखाया भी गया था बहुत प्रॉपर तरीके से, वो ग्रुप कौन सा है। Which is the correct answer? Which is the correct answer साथियों? जितने कैंडिडेट्स हैं नए और जितने कैंडिडेट्स आज पहली बार ग्रुप में ज्वाइन हो रहे हैं, उनको मैं एक चीज़ बता दूं, कहते हैं ना कि देर ज़्यादा सही नहीं होता पढ़ाई के मामले में। लोग बोल देते हैं कि ठीक है देर आए दुरुस्त आए, वो बाकी चीज़ों में लगता है। अब वो समय है जो प्रॉपर आप लोगों को तैयारी में लग जाने की ज़रूरत है, ठीक है। आज वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं, वैसे इसका आंसर सी हो जाएगा। एक क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन करा देता हूं मैं सॉल्व कि who among the following was not associated with the Lahore resolutions adopted by the Muslim League on 23rd 1940s। ये क्वेश्चन अभी जो है आपके झारखंड पीजीटी में भी ये सेम क्वेश्चन रिपीट किया गया था। झारखंड पीजीटी में 1940 में मुस्लिम लीग द्वारा अपनाए गए लाहौर प्रस्तावना से संबंधित नहीं था। व्यक्ति का नाम पूछा, उसमें पूछ लिया था कि लाहौर समझौता कब हुआ था, इस तरह से, ठीक है। तो दोनों में सेम ही क्वेश्चन एक तरह से। Which is the correct answer? Which is the correct answer? Khizr Hayat Khan, Sikandar Hayat Khan, Fazlul Haq and Khaliquzzaman. Which is the correct answer? बच्चों मैं एक ही चीज बार बार आप लोगों को कहूंगा और आप लोगों से एक ही चीज हम उम्मीद भी करते हैं कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं आप लोग अपने दोस्तों को ज़रूर इन्फॉर्मेशन दे देना कि क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और क्लासेस में ज़्यादा डिले ना करें, ज़्यादा डिले जो है उनके लिए नुकसानदायक है और टाइम पे रहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीखेंगे। और मेरा यही मानना है कि वक्त ज़रूर लगता है किसी कामयाबी के लिए, लेकिन कामयाबी की जो चखन है, जो मज़ा है, वो जो चख लेता है उसी को पता है हकीकत में। तो डिले ना करें, क्लास को जल्द से जल्द ज्वाइन करें। देखो इसमें जो लोग थे ना, मैं ये क्वेश्चन का आंसर कर देता हूँ। सिकंदर हयात खान थे, फजलुल हक थे, खलीकुज़्ज़मा थे, Khizr Hayat Khan was not associated, ये उस समय प्रेजेंट नहीं थे, ये इससे संबंधित नहीं है। और मेरा एक ही मानना है आप लोगों से कि क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा समय आप लोग रहें। जितने भी कैंडिडेट सुन पा रहे हैं उनके लिए आज मैं बता दूं डबल वैलिडिटी के बारे में कि क्लास आप लोग देख रहे हैं, अभी बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी है प्रैक्टिस के लिए, मैं प्रैक्टिस ज़रूर करा दूंगा, क्वेश्चंस बहुत सारा अभी पड़ा हुआ है। जो नए कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी और जो पुराने हैं उनके लिए भी थोड़ा समय आप लोगों का समय हल्का सा एक से दो मिनट लेना चाह रहा हूँ। adda247 इस तरह से सर्च करने का, adda247 के बाद इस तरह से आप जब इंटर करते हैं क्लास में तो ऑल कोर्सेज में जब इंटर कर पाते हैं तो ऑल कोर्सेज में आपको इस तरह का दिखता है, सभी आपके सेक्शंस दिख जाते हैं। आप यूजीसी पे जब इंटर करते हैं, यूजीसी पे इंटर करते हैं, आपको यूजीसी हिस्ट्री नेट दिखता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि डबल वैलिडिटी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, ये सभी डबल वैलिडिटी के लिए ही सारी की सारी क्लासेस आपको दिख रहा है। इस क्लास में भी आपको डबल वैलिडिटी आपको मिल जाएगा। इसके लिए करना क्या है कि आप बाई पे जाएंगे, बाई पे जाने के बाद आप इस जगह पे Y628 कोड इस्तेमाल करेंगे, अप्लाई करेंगे, ये आपका कोर्सेज आपको मिल जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा कुछ तामझाम है नहीं कोर्सेज में, जितना जल्द से जल्द हो कोशिश करें कि ज्वाइन कर ले आप सभी लोग। This is the course, again I would like to repeat this. इसमें पेपर वन और पेपर टू दोनों मिल जाएगा, ठीक है। तो जितना जल्द से जल्द हो क्लास में ज्वाइन कर लेने का। ये हमारा कोड है, ये लिख लीजिए, यही कोड लगाना है आपको, ठीक है, और कोर्स में इंटर कर जाना। तो साथियों क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सोशल मीडिया पे शेयर कर देना। इसी के साथ अलविदा, जय हिंद, जय भारत साथियों, take care, have a nice day.